स्वास्त शिविर में शामिल हुए मंणी अध्यक्ष कोटा उधान्साफा के वनान्चल ग्राम पूडू में स्वास्त वभाग्ध्वरा शिविर का आयोच्वन किया गया है जिसमें पूडू ग्राम के आसपास के पंच्वार्ट के ग्रामेड उपस्थत हुए शिवर में मंडी अध्याक शेक कोटा संदीप शुकला शामिल हुए और उपस्थत मरीजों एवं ग्रामिडों से उनका हालच्वाल की ज्वानकारी ली और कहा कि 36 गर की भूपेश्व सरकार सदेव ग्रामिड शेत्र के विकास और बुन्यादी सुविधाओं को बढ़ाने प तपती धूप में शिवर में आये व्रद्दिव महिलाओं को मंडी अध्यक्ष संदीप शुकला द्वरा चाता का वित्रण किया गया जिसे व्रद्द जनों को धूप और बरसात में सहूलियत मिल सके शिवर का आयोजन प्रात्मिक स्वास केनर चपोरा के मार्ग दर्शक मे रखा गया था प्रभारी शिरीमती किरण नायक ने बताया कि शिवर में लगभग देड़ सो लोगों ने अपना पंजियन कराया और इलाज का फायदा लिया डौक्टर नायक ने बताया कि शिवर में जाधतर महिलाओं को खून की कमी लू आधी की श्विकायत थी जिसका न धीरन कुमार साथ स्वास्त वभाग की टीम एवं कॉंग्रस कारिकरता उपस थे। बंदी तो जानकारी दिया गया है अश्मान कार्ट ज्यादा से ज्यादा बनवाने तो निर्देश दिये गया है। आपका पड़्चावताई है डोक्टर कीरान नाया का आयरवेधिक मेडिकल ओपिसर की एसी चपो रहा हुआ इस सुत्रवाद को कित्याद करते हुए मानी मुल्ख मंतर जी के द्वारा सासंग की विभिन योजनाओं को ग्रामिर जनों के घर गरता पूरू में स्वास शिविर का आगया रखा गया है क्यों कि आने वाला समय बर्साथ के समय है और अभी घर्मी और बर्साथ के अमद्य का जो समय होता है काफी विमार्यों को जनफ कर था मुझता है और मानि मुखमंतर जी के प्रयास से लगाता चेतर में सिर्फ को स्वास्थी नहीं, बल्कि सिख्छा, सरद, पानी, सभी गुनानिया और सत्तां और जान में रख्ते हुए जानीती कारा जा रहे हैं, जिसने ग्रामीरों में सरकार के प्रती की गासा की नई उमीद का उदय हु झाल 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 झाल